सभी दोस्तों को जय हिंद, welcome to my new blog. तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बात करते हैं HCM यानी हेड कांस्टेबल मिनिस्टर और एएसआई स्टेनो के आपने फॉर्म भर दिए होंगे। आशा करता हूं कि अभी तक आपने फॉर्म अप्लाई कर दिए होंगे, क्योंकि दोस्तों चार तारीख से हो चुके हैं रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हमारे ऑनलाइन CRPF के अंदर। तो दोस्तों इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे बाहर होते हैं वो है दोस्तों टाइपिंग। और टाइपिंग में दोस्तों ऑलमोस्ट काफ़ी कैंडिडेट जो है वो बाहर हो जाते हैं। तो दोस्तों क्या चीज़ प्रोसेस है, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है टाइपिंग करते वक्त दोस्तों बताऊंगा मैं, ताकि आपका फर्स्ट अटैम्प्ट में ही दोस्तों टाइपिंग क्लियर हो जाए। दोस्तों यदि आपका टाइपिंग क्लियर हो जाता है तो ऑलमोस्ट एटी परसेंट आप अपने को भर्ती समझिए कि अब मैं भर्ती हो गया, क्योंकि दोस्तों रिटर्न से भी ज़्यादा वेटेज जो है वो है टाइपिंग का, क्योंकि ऑलमोस्ट दोस्तों सेवेंटी, सिक्सटी, सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट जो बाहर होते हैं वो होते हैं टाइपिंग में। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, तो प्लीज़ वीडियो को देखें लास्ट तक, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। तो दोस्तों फर्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस एग्ज़ाम के लिए अभी आपने अप्लाई कर लिया है और इसके बाद होगा आपका रिटर्न एग्ज़ाम। तो दोस्तों यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको 40% मार्क्स लेके आने हैं, और यदि आपके 40% नंबर आते हैं तो आपको बुला लिया जाएगा दोस्तों आगे अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और इसके बाद होगा दोस्तों आपका पीएसटी यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। इसके बाद दोस्तों सबसे मेन चीज़ जो आती है वो है आपकी टाइपिंग। और दोस्तों सबसे ज़्यादा कैंडिडेट इसमें बाहर होते हैं वो है टाइपिंग में। दोस्तों मैं भी इस एग्ज़ाम को पहले दे चुका हूँ जब मैं भर्ती नहीं हुआ था इससे पहले, और दोस्तों उसमें भी मैं बाहर हो गया था, क्योंकि आपको बताना चाहूँगा दोस्तों जैसे हमारा बीएसएफ है, एसएसबी है और भी अदर जो हमारी सीएपीएफ के अंदर हैं दोस्तों HCM के एग्ज़ाम निकलते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो टफ टाइपिंग है दोस्तों वो है CRPF की, क्योंकि दोस्तों इसमें सिर्फ 5% आपकी मिस्टेक माफ़ है। यानी कि यदि आप 40 वर्ड 400 वर्ड लिखते हैं 40 की स्पीड से आप बोलेंगे मैंने टाइपिंग करी है, तो दोस्तों सिर्फ आपकी 20 मिस्टेक्स माफ़ है। और उसके बाद यदि आप गलती करते हैं तो एक मिस्टेक पे आपके 10 जो दोस्तों आपके आपने लिखे होंगे वर्ड्स वो आपके माइनस कर लिए जाएंगे। और जगह दोस्तों जैसे अब ये बीएसएफ का भी चल रहा है, आपने देखा होगा बीएसएफ का भी HCM का एग्ज़ाम चल रहा है, तो दोस्तों उसके लिए 10% मिस्टेक्स माफ़ है, लेकिन CRPF में दोस्तों बहुत ज़्यादा टाइपिंग को टफ बना दिया है और सिर्फ 5% जो है आपकी मिस्टेक्स को माफ़ रखा है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इन मिस्टेक्स को कम करने का क्या तरीका है और किस तरीके से दोस्तों हम अपने जो टाइपिंग है उसको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी टाइपिंग हिंदी या इंग्लिश में आप किसी में भी कर सकते हैं। फॉर्म भरते समय ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, सिर्फ आपको वहीं जब टाइपिंग करने जाएंगे वहाँ आपसे पूछेंगे कि आपको हिंदी में टाइपिंग करना है या इंग्लिश में टाइपिंग करना है, तो आपकी मर्जी है, आप किसी भी जो इसमें आप प्रैक्टिस करते हैं कंफर्टेबल हैं उसमें दोस्तों आप टाइपिंग कर सकते हैं। फर्स्ट में दोस्तों बताना चाहूँगा आपको, यदि आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो आपको चाहिए 30 की स्पीड, और जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा दोस्तों वो होगा सिर्फ 10 मिनट का। सिर्फ 10 मिनट आपको दिए जाएंगे, आपको एक पेपर की कटिंग दी जाएगी, उस पेपर में देख के आपको टाइप कर रहे हैं, चाहे आप हिंदी का करें चाहे आप इंग्लिश का करें। हिंदी में आप करते हैं दोस्तों तो आपको करना है 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड से, यानी कि 10 मिनट में आपको 300 वर्ड सही लिखने हैं। और यदि दोस्तों आप इंग्लिश में करते हैं तो आपको 10 मिनट के अंदर 350 वर्ड सही लिखने हैं, यानी कि 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड से।
टाइपिंग टेस्ट का दोस्तों जो समय होगा वो होगा सिर्फ 10 मिनट का, और 10 मिनट में दोस्तों आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। लेकिन आपको बिल्कुल भी नर्वस नहीं होना है, क्योंकि जब भर्ती होने से पहले मैं भी गया था दोस्तों तो मेरे बहुत नर्वस हो गया था और हाथ जो है थोड़े बहुत कांपते हैं हमारे, दिल से भी अलग सी आवाज़ आती है कि क्या होगा, कहीं बाहर ना हो जाए, और पसीना भी दोस्तों निकलने लग जाता है, काफ़ी डर लगता है हमको। तो ये शुरू के एक मिनट दोस्तों थोड़ा सा आपको कंफर्टेबल होने में लगेगा, जल्दीबाजी में टाइपिंग ना करें एकदम से। जैसे ही आप टाइपिंग हॉल में जाएंगे टाइपिंग स्टार्ट होगी आपकी, एकदम से जल्दीबाजी ना करें, और क्योंकि उसमें दोस्तों काफ़ी गलती होने का टाइम रहता है, वो डर हो जाता है। फर्स्ट के एक मिनट थोड़ा संभल के आप टाइपिंग करें। अब इसमें दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है आपकी, जो है हमारा बैक स्पेस। दोस्तों सीआरपीएफ के अंदर टाइपिंग में बैक स्पेस अलाउ नहीं है। जब भी आप अपनी प्रैक्टिस करें टाइपिंग में, आपको और भी जगह किसी ने बताया होगा कि बैक स्पेस का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। तो दोस्तों अभी काफ़ी टाइम है आपके पास, अभी से आप प्रैक्टिस करेंगे, न्यूज़पेपर की कटिंग लेकर प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसमें दोस्तों आप बैक स्पेस का बिल्कुल भी यूज़ ना करें। अभी से दोस्तों ये फर्स्ट चीज़ आप अपने को नोट कर लें। इसके बाद दोस्तों को बताना चाहूँगा, जब भी, भी आप प्रैक्टिस करें अपनी टाइपिंग की, चाहे हिंदी की या इंग्लिश की, आप न्यूज़पेपर से टाइपिंग कर सकते हैं दोस्तों प्रैक्टिस के लिए। और हमेशा न्यूज़पेपर में दोस्तों छोटा फॉन्ट रखें, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये वाला जो फॉन्ट है, इस तरीके से न्यूज़पेपर में यदि आप इंग्लिश टाइपिंग करते हैं तो छोटे फॉन्ट से दोस्तों आप टाइपिंग की प्रैक्टिस अपनी कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा। जब भी आप टाइपिंग करने जाएँ, स्टार्टिंग में हॉल में बैठें और आपकी टाइपिंग स्टार्ट हो, तो दोस्तों उस समय क्या होता है, हमारा माइंड कई जगह डाइवर्ट होता है। तो उससे बचने के लिए आपको क्या है, बोल बोल के टाइपिंग करनी है। जैसे कि आपकी टाइपिंग में वर्ड लिखा है माई नेम इज़ रवि, तो दोस्तों आपको टाइपिंग के समय बोलना है M Y my N A M E name R A V I Ravi, थोड़ा तेज तेज बोलना है, लाउडर बोलना है। तो उससे क्या होगा, आपका ध्यान सिर्फ अपने पेपर पर रहेगा और कहीं डाइवर्ट नहीं होगा। उससे दोस्तों आपकी एकाग्रता बहुत अच्छी बन जाएगी और टाइपिंग और अच्छी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। दोस्तों यदि आपको ऐसा आपका माइंड डाइवर्ट होता है तो इतना आप और स्पीड में तेज़ में बोल सकते हैं, जितना आप थोड़ा तेज़ बोलेंगे उतना आपका जो ध्यान है पूरा अपने पेपर पर लग, लग जाएगा और कहीं और नहीं जाएगा। और दोस्तों पूरी टाइपिंग जो है, मैं आपको यही सलाह देना चाहूँगा कि पूरी टाइपिंग आप बिल्कुल बोल बोल के करें। जो भी वर्ड है अपने पेपर की कटिंग जो आपको मिली होगी उसमें जितने भी वर्ड लिखे हैं, जो भी टाइपिंग का मटेरियल है आपका, उसको दोस्तों बोल बोल के आप करें और जो आप बोल रहे हैं वही उंगली से आप टाइप करें। दोस्तों आपकी टाइपिंग देखना बहुत अच्छा इसमें फ़र्क पड़ जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों इसमें एक चीज़ और आती है जो है लड़के सबसे ज़्यादा मिस्टेक्स करते हैं, एक पूरी लाइन का ही मिस हो जाना। दोस्तों कई बार क्या होता है सीआरपीएफ के अंदर जो आपको टाइपिंग मटेरियल मिलेगा उसकी जो लाइनें हमारी स्टार्ट होती हैं वो कई बार बीच में क्या होगा, एक दो वर्ड जो होंगे एक ही लाइन से स्टार्ट हो जाएंगे, एक ही वर्ड से। जैसे कि आपने बीच में आप नहीं दे रखा होगा रवि इज़ गोइंग टू ऐसा लिखा होगा और नेक्स्ट लाइन में दोस्तों यही लिखा होगा रवि इज़ गोइंग टू. तो दोनों लाइन डिफरेंट है लेकिन दोनों की स्टार्टिंग एक दो वर्ड सिमिलर हैं। तो दोस्तों ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि कोई भी लाइन आपसे मिस नहीं होनी चाहिए। तो इसके लिए आप ये कर सकते हैं कि जो आपने लास्ट में ख़त्म की होगी लाइन का वर्ड और स्टार्टिंग का वर्ड एक बार आप मैच कर लें, एक बार धीरे से एक सेकंड का आपको लगेगा, पर एक बार आप ज़रूर देख लें यदि कोई लाइन के दोनों वर्ड्स या यदि सेम आते हैं तो। क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होता है, पूरी लाइन ही लड़कों की छूट जाती है और एक बार यदि आपकी लाइन छूट गई तो दोस्तों समझिए आप बाहर हो गए भर्ती से। जो दोस्तों आपका टेस्ट हो रहा है टाइपिंग का, उसमें आप फेल हो जाएंगे डेफिनेटली यदि आपने एक लाइन पूरी मिस कर दी। इसके साथ ही दोस्तों आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा, जब ये आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में जाएँ तो टाइपिंग जब की स्टार्ट होगी टाइपिंग टेस्ट, उससे पहले एक दो मिनट के लिए आपको बताया जाएगा कि आप चेक कर लीजिए आपका कीबोर्ड सही है या नहीं, आप टाइप करके चेक कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको अपने कीबोर्ड में कंफर्टेबल नहीं लग रहा है, कुछ प्रॉब्लम लग लग रही है, कुछ वर्ड जो है दबाने पर नहीं दब रहे हैं, तो आप खड़े होकर बोल सकते हैं कि सर मेरा कीबोर्ड चेंज कर दीजिए, मेरे कीबोर्ड में प्रॉब्लम है। बिल्कुल भी दोस्तों डरिएगा मत, आप एकदम खड़े होकर बोलिएगा मेरा कि मेरा कीबोर्ड चेंज कर दीजिए, मेरे कीबोर्ड में प्रॉब्लम है। दोस्तों आपका कीबोर्ड चेंज कर दिया जाएगा, लेकिन बिल्कुल भी कोई भी एडजस्टमेंट मत करिएगा दोस्तों, आपकी लाइफ का सवाल है। इसके बाद दोस्तों आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा कि जो आपका टेस्ट होगा वो बड़े से एग्जामिनेशन हॉल में होगा और एक साथ ही आपका 80 से 100 लड़के बैठ के टाइपिंग टेस्ट देंगे। ऐसा नहीं होगा कि 10 और 15 बंदों का टेस्ट होगा, लगभग 80 से 100 लड़के दोस्तों बैठ के टाइपिंग देते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि उन 80 लड़कों में दोस्तों एक भी लड़का सेलेक्ट नहीं होता है, क्योंकि होता यह है प्रोसेस कि 10 मिनट आपका टेस्ट होगा और जैसे ही 10 मिनट कंप्लीट हो जाएंगे उसके अगले 5 मिनट के अंदर ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा और बता दिया जाएगा कि ये लड़का पास है और ये लड़का फेल है। तो ऑलमोस्ट पूरे बैच में दोस्तों कई बार एक लड़का या दो लड़के ही पास होते हैं, क्योंकि टाइपिंग हमारी इतनी टफ है सीआरपीएफ के अंदर, तो आपको अच्छे से टाइपिंग करनी है। तो कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि 100 में से एक भी बच्चा पास नहीं होता है और हमें चाहिए वही, क्योंकि टाइपिंग में आपको ऐसा भी नहीं हो सकता कि आपके 35 वर्ड की स्पीड आई तो ही आपको पास माना जाएगा, कम आई दोस्तों फेल है, उसमें क्लियर आपके सामने आपका रिजल्ट दिख जाएगा। तो आपको अच्छे से टाइपिंग करनी है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। 100 या 80 का बैच होगा, आपको सिर्फ अपने उसमें ध्यान रखना है कीबोर्ड पे और ज़्यादा स्पीड के चक्कर में नहीं रहना है। आपकी 45 स्पीड आएगी, 50 स्पीड आएगी, उससे कोई मतलब नहीं है। यदि मिस्टेक ज़्यादा हो गई दोस्तों तो आप बाहर। तो दोस्तों एक क्वेश्चन आपकी तरफ से बहुत पूछा जा रहा था कि सर कितने मिनट का टेस्ट होता है टाइपिंग का, तो बताना चाहूँगा सिर्फ 10 मिनट का टेस्ट होता है और 10 मिनट दोस्तों आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं यदि आप नर्वस नहीं हुए, अच्छे से आपने टाइपिंग कर दी तो। ज़्यादा स्पीड के चक्कर में दोस्तों नहीं रहना है कि मेरे को 50 की स्पीड मारनी है, 60 की स्पीड मारनी है, सिर्फ आपको 35 की स्पीड चाहिए। साढ़े तीन सौ वर्ड दस मिनट में आपको करेक्ट लिखना है और आप पास हैं और आप भर्ती हो जाएंगे आराम से। सिर्फ यही फोकस करना है, बैक स्पेस का यूज़ नहीं करना है। और टाइपिंग दोस्तों अभी से स्टार्ट कर देनी है, दस मिनट सुबह दस मिनट शाम को आप टाइपिंग करें, बस बहुत है, बिना बैक स्पेस के यूज़ करे हुए। और बाकी दिन भर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप अपने एग्जाम के लिए पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट बातें कि कैसे आपको एचसीएम की टाइपिंग के लिए प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि सीआरपीएफ की टाइपिंग दोस्तों और सीएपीएफ की टाइपिंग से बहुत अलग है, बहुत ज़्यादा इसका लेवल हाई है और बिल्कुल भी इसमें छूट नहीं दी जाती है। थोड़ी सी भी गलती होती है दोस्तों बाद में बहुत पछताना पड़ता है। दोस्तों I think video अच्छी लगी होगी आपको, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।